श्री गनेशा या नमाहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉरडिंग हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंदरमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तों इस दिन चंदरमा आपकी कुंडली में ग्यारवे भाव में है जी हाँ ग्यारवा भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंदरमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब जरूर दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा, हर मनो कामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरबूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन प्रसंद रहेगा, टेंशन फ्री रहोगे, पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुवात करोगे इस दिन आपको कोई ऐसी खुशी भी प्राप्त हो सकती है, जिसके बारे में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सोच मिलेगा, परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है, इस समय में निवेश करने से आपको चार गुना तक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी इंकम में बड़ोत्री हो सकती है आपको इस समय में धनलाब भी हो सकता है अगर आप बिजनेस करते है और वो अगर पार्टनरशीप में है तो बिजनेस पार्टनरशीप में आपको अच्छा लाब इस समय में मिल सकता है इस समय में आपकी मैरिड लाइफ गर परिवार में प्यार और शांती का माहोल रहेगा परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है आपके पार्टनर से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा यह समय यात्राए करने के लिए भी बेहतरीन रहेग यात्राओं से आपको लाब हो सकता है बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते है या फिर आपके प्रोफेशन के लिए यात्रा करते है तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा इस समय में आपकी लव लाइप में रोमेंटिक माहोल रहेगा, लव लाइप के लिए दिन काफी अच्छा है, अगर भविश्य की निरने लेना चाहते हो या अपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल रहेगा इस समय में आपके पेंडिंग काम पूरे हो सकते है, काम करने की गती बढ़ सकती है, आपकी लगबग सारी इच्छाए पूरे होने के संकेत मिल रहे है, खरीददारी करने के लिए समय अनुकोल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शुपसाबित होगा, जारी रखना जरूरी रहेगा, नोकरी के ख्षेत्र में भी आपको प्रशंसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा, इस समय में आपका मित्रों के बीज उठना बैटना होगा, इस वक्त आप अपनी परसनलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे, इस समय मे पूरा लाब उठाए, अठके पड़े काम इस दिन पूरे कर ले और इस दिन को पूरी तरे से एंज्जॉय करने की कोशिश जरूर करे, इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, आप एनरजिटिक रहोगे, स्वास्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए, इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा, और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है, लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल क कुछ इस तरह की होती है, कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है, जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता ह और इस देती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है, दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है, जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजिव सा घेरा बना कर रखती है परंतु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते हैं कही भी जूते चपल फेक देते हैं कही पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के Entry के Main डोर के सामने ही जूते चपल डारेक्लिए उतार देते हैं दोस्तों ध्यान रखे, जूते चप्पल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सूत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, साथ ही दोस्तों एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चप के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीज़े तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सी फूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, कारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है, और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं, उसमें आपका मन नही लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मकडी का अगर जाला है, तो वो ब पकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है, तरकी ला स धन ला सकते है, मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद